लॉन्हार दोस्तों मेरे पास एक आटमेटिक गैस है आज दोस्तों इस वीडियो अंदर में आपको बढ़ाता हूं एक लाइटल होता है लाइटल जिसकी विश से इसको हम अटमेटिक बोलते हैं मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों कई फिर क्या होता है जब हम गैस चुले को हुन करते हैं तो आप यहां धान से देखो जब हम इसको गैस को अरहन करते हैं तो यहां पर एक स्पार्किंग होती है कई इस पार्किंग की विज़ते ही हमाना चुलै होजा आप जलने लग जाता है यह अज़य्ममे मिदि दोस्तों के अंदर यह इंतयक्र प्रोब्लम आ जाती है अपनी इस फार्किंग प्रोब्लम को कैसी आयल कर सकते हुं इस वीडियो कंदर दोस्तों मैं आपको इस इसह इसके अंदर इसके अंदर इस पार्किंग प्रोब्लम है और इस मशीन को मैं आपको ठीक करके दिखाता हूं कि हम तैसे अपनी स्पार्किंग प्रोब्लम को हल कर सकते हैं और इस पार्किंग प्रोब्लम किस-किस वज़ से आती है और इसके अंदर क्या-क्या पार्ड होते हैं या आप दियान से इस वीडियो को देखना, जबakesने मेरी इस वीडियो को दियान से देखते हूँ तो आप अपने गर पी ही अपने एटम में आने वालु परॉबलम कोपो असानि से र्ल कर सकते हो। स्पार्किंग प्रोब्लम को हल करने के लिए दोस्तों हमें पूरे चुले को खोलने की जूरत नहीं है जिस भी मसीन के अंदर या जिस भी किट के अंदर एक स्पार्किंग प्रोब्लम है हम उस किट को ही स्पेशल खोलते हैं और उसको हल कर सकते हैं इसके लिए दोस्तों हम इ कि दोस्तों हमारे सिर्फ िसक्रिट के इंदर ही अधे पर्किंग प्रख यह मुद्र किफेड को आपको बीस को क्या प्रखना Mighty i7аты फ्रेविर चिर्व हो ट्रीक से काम नहीं कर रहा है और यहां से दोस्तों यह कुछाम नोत होते हैं यह पूपन कर लेते हैं सुआ इस तरह दोस्तो जिस भी मसीन के अंदर आपकी स्पार्किंग प्रोलम है आप उसे आलग कर सकते हो हम इसके निपल को भी खोल लगते हैं ताकि मसीन अमरे असान से बार हो जाकती है हम इस इस दोस्तो इस दूपल को हम इस तरह से अंदर की तरफ करके भी कुछ से बार हो हम इस निपल को बाहर निगालते हैं और इसके बाद यह हमारी इसलिफि है यह चुले से ओलग हों जाती है इस तरह सेको दोस्तों सिर्फ जिस मसीन के अंदर प्रॉलम हैं हम उस मसीन को अलग ब्रहेते हैं इसके बाद मैं आपको भी आता हूं कि हम इसकी पार उल्फ को कैसे बिदू कर सकते हैं आं मों है यह जो एन्दे Mitglrie इसके जो सिस्टम होता है वह इसके इंदर ही होता है में आपको उसको खोल के दिछाता हूं मिए क्या क्या पाड होते है अ हुआ है इस तरह से दोस्तों हम इस पत्ती को अलग कर लेते हैं और अब आप ध्यान से देखोगे कि हमारे जो एटोमेटिक का लाइटर सिस्टम होता है किस तरह से होता है देखो दोस्तों इसके अंदर यह एक सिप्रिंग होता है इस पत्तर होता है और एक यह सिस्टम होता है जिस तरह से हम दोस्तों जब हम इस ग्यास को इस तरह से ओन करते हैं तो हमारा जो पत्तर है वो पिछे जाता है और जब हम और करते हैं तो वह पत्तर जाके इससे टकराता है तो अमारे यहाँ पर स्पार्किंग पैदा होती है जिससे हमारी गैस ओन अप्टी है दोस्तों में एक बर और आपको दिखाता हूं किस तरह से जो यह लाइटर सिस्टम काम करते हैं यहां पर पार्कुंग प्थार के जरीये होते हुए इस पार्क पार्क में जाती है, इस पार्क से फिर यह गैस को ओन करती है इस तरह से दोस्तों हमारा जो इस तरह से दोस्तों कि एक यह पत्तर होता है लोगय का बना होता है और एक यह पार होता है दोस्तो अजब भी दोस्तो आपके अर्टमतिक शिस्ट्म में स्पार्किंग नेस यह में इसकें पाइप होती है आप ध्यान से देखोगे कई परीक्या होती है यह पाइप टूर जाती है तो हमें इस पाइप को दूसरा चैंज करना होता है कि हम इस Pipe में ना तो कुछ जोड़ लगा सकते हैं ना ही किसी परकार कि हम इसको प्राइख का हल कर सकता है तो इस के लिए हमें इस Pipe में कोई problem आ जाती है तो हमें इसको पूरी कोई change करना होता है ये बजार से पालक से ये पार्ड में जाता है इस पार्ड को हम लाके हम इसके अंदर सिस्टम में सेट कर देंगे तो हमारी जिस पार्ड की समस्चा है वो हल हो जाएगी दूसरी समस्चा दोस्तों इस पार्ड की पर से आती है इस पार्ड मेदी यहां पे यह पार्ड में गंद लग जाता है जंग लग जाता है तो हम इसे इस जंग को किसी रेगमार की मत से अनसाफ पर देते हैं तो हमारी जो स्पार्किंग समस्या है, वो भी हल हो जाती है, इसके पाद दोस्तों, इसका ये पार्ड होता है, जो इसमें चिंगारी पैदा करता है, इस पार्ड में दोस्तों, यहाँ पे जंग लग जाता है, जंग लगने से जो स्पार्किंग की समस्या हमारी आना सुरू हो इसके बाद दोस्तों, इसका ये पार्ड होता है, जो इस स्पार्किंग के system को चलाता है, या द कि इसके बाद virus निम्हारी विन तोड़ती है तो हमारे जो स्वाइपिंग समसे हुद़ывать क्यों होती है कई पिर क्या होता है दोस्तो है इस पाइप के अंदर आप देखो कि ज़्याण से आप इसके अंतर होता है इस प्लास्टिक वाली रबर के अंदर से होके गुजरता है यह तार यह तार अंदर से टूर जाता है जिससे हमारी जो जो चिंगारी पैदा होती है वो यहां से होते हुए आगे नहीं जाती जिससे हमारी स्पार्किंग समस्चा पैदा जाती है इस तरह से दोस्तों इसमें मसीम में एक पार होता है दोस्तों इस पार में भी दोस्तों ये लोहे की एक तार होती है कई फिर क्या होता है इस लोहे की तार भी ये खराब हो जाती है इसके उपर जंग लग जाता है इसकी वेसे भी हमारी जो इस लाइटर सिस्टेम में स्पार् आपको सबसे पहले तो हम इसके परतियाग पार्ट पर जो भी जंग लगा होता है या कोई कचरा लगा होता है हम उसको रेग मारके में से साफ कर लेते हैं दोस्तो मैंने इस मशीन के सबी पार्टों को रेग मारक से अच्छे से साफ कर लिया है लेकिन दोस्तो जो मेरी इस आइटमाटिक गैस के अंदर स्पार्किंग प्रोलम किस वज़से जे मैं आपका बताता हूं हमेरी इस मशीन की जो यह पाइप है यह तूट शुकी है इसलिए दोस्तो मैं इसको दूसरा चैंज करता हूं जिससे हमारी मेरी समस्या हलो जाएगी यह देखो दोस्तों इसके जगह पे में यह वाला यह मेरा यह पाइप टूट चुकी थी इसके जगह पे में यह पाइप लगा रहा हूं और दोस्तों इसको किस तरह से फिट करना है मैं आपको यह भी पताता हूं इसके अंदर एक दोस्तो एक चोटी सी वार्षल होती है यह वाली वार्षल होती है इस वार्षल को इसके अंदर ऐसे फिट करती है और ऐसे फिट करके दोस्तो हम इस रबड को इसके अंदर ऐसे डाल देते हैं इस संसे दॉस्त तो हम इसको ऐसे कणते हैं दोस्त और बैरकर ऐसके उसके दूरल कोosten अहोसे दूर पूचर दाखोर इसका ये वाला हिस्सा, जो ये वाला हिस्सा है, आप दियान से देखोगे, इसको नीची की तरफ करना है, इस तरह से, इस तरह से लगादा हूँ, अब दोस्तों, मैं आपको सिप्रिंग दिखाता हूँ, इस सिप्रिंग को आप दियान से देखोगे, इसका इस तहर से जो मौ होता है वह दूसरी तरह को होता है और इस साहर से मूँ होता है वह दूसरी तरह से होता है जहां से देखो कि दोस्तों इस इस पत्थर के अंदर एक कट बना हुए यह देखो दोस्तों और इस सिप्रिंग के अंदर भी एक बीच में से कट दिया हुए यह कट इस सिप्रिंग का इस तरह से लगाओद य। इस के अंदर अच्छे से से जिएगा. यह बाला हिस्सा इस अथ्थुरिंदर अच्छे से साउच हो जाता है. और इसको हम इस मशीन के अदर इस तरह से फिट कऱ Today. हाँ दोस्तो एक आर बात बताता हूं. दोस्तों इस सिप्रिंग को इसके अंदर ऐसे सीधा ही नहीं डालना होता है इस सिप्रिंग को हम थोड़ा सा राइट साइड यहां से देखो यहां से पकड़ के दोस्तों थोड़ा सा राइट साइड इस तरह से गुमा के इसके अंदर फिट करते हैं इस तरह से हम इसको सिप्रिंग को राइट साइड ऐसे गुमाते हैं और इसके अंदर फिट कर देखते हैं यह दिया आप इसको सीधा ही फिट करोगे जो आपका जो आटोमेटिक सिस्टेम है वो काम नहीं करेगा इसलिए हम सिप्रिंग को राइट साइड इस तरह से गुमाके और इसके अंदर फिट कर देते हैं इस तरह से फिट करने के बाद दोस्तों हम इसकी पत्ति हमने ओपन की दी हम उस पत्ति को दुबारा लगा देते हैं इस पत्ति को दोस्तों यहां पर ऐसे डालना होता है और उ कि इसके नट को बंद कर देते हैं इस पत्ति को दोस्तों इस तरह से हम लगाते हैं और इसके बाद हम इसके नट को बंद कर देंगे नट बंद करने के बाद दोस्तों मैं आपको इसको चला के दिखाता हूं दोस्तों यह नट बंद हो गया है अब यह हमारा अच्छे से पैक हो गया है अब दोस्तों हमने जो यह यह रबड वाली लगाई थी प्लास्टिक वाली तार लगाई थी हम इसको इसक है कि इस तरह से दोस्तों इसमें फिट हो जागी है दी दोस्तों आपकी यह प्लास तहुत यह छीज भी भी खराब होता है तो यह भी मार्केट में नहिए आता है आप उसको भी चैन्ज करसे कि Aceador weekend यह देखो दोस्तों यहawी आपका ये वाला पाट कराब कि हमारा यह फिलकुल अच्छे से काम करने लगए esfकास तो यहा ध्यान से देखनाapan को पारकिंग तो हुआ है दोस्तो इसमें उसकी पारकिंग काम करने लगी है तो हमारे अटमाटिका जो शिश्टेम है वो बिल्कुल ठीक हो गया, अब दोस्तो जिस तरह से हमने इस मेशीन को यहां से ऊपन किया तो आपक अइन दोस्तों हम in ice kसे वेंगे और बंद करने के बार दोस्तों हम ने जो यहां से जो दो नट को ले थे हम ऊने को भी बंद कर देमेगे और इसके इस निपल को लगा दिने इसको इस निपल को यहां पर टाइट कर देंगे इसके बाद हमारा जो आटमेटिक सिस्टम था वो बिल्कुल ठीक हो गया इस तरह जो दोस्तों आप मेरी इस वीडियो को देखके अपने घर पर ही अपनी इस आटमेटिक की जो स्पार्किंग समश्चा है उसको ठीक कर सकते हो यदि दोस्तों मेरी आपको ये वीडियो को अच्छी लगती है तो इसको लाइक करना मेरी इस वीडियो को ज्यादस ज्यादस सेयर करना और मेरे यूट्यूब चैनल सिंपल रिपेर स्टैप को सब्सक्राइब करना